नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों अब आ, सोने का समय नहीं है, अब जागने का समय है। आप उठ जाइए, क्योंकि आप लोगों को अपने शरीर को फिट रखना है, हेल्दी रखना है और हेल्दी शरीर के लिए आप लोगों को workout करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सुबह जल्दी उठ जाइए और अपने आ, ये कहिए कि जल्दी उठने के बाद आप लोगों को जो रूटीन है वो स्टार्ट कर देना चाहिए। अपना workout आप लोगों को कंप्लीट करना चाहिए। workout करना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो डिफरेंट टाइप्स की exercise ही क्यों ना हो। तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को डिफरेंट टाइप्स की exercise बताऊंगा जो आप लोगों को हेल्दी रखेगी। H double I T workouts आज हम लोग करते हैं बहुत कम समय में और अपनी बॉडी को हेल्दी बनाने के लिए। सबसे पहले हम लोग करते हैं high knee exercise for thirty seconds. तीस सेकेंड्स के लिए आप लोगों को हाई नी exercise कर लेते हैं ताकि वार्म अप हो जाए आप लोगों की बॉडी। और हाई नी exercise में आप लोगों को पता है कैसे करना है। दोनों हाथों को सामने रखकर अपने नीज को हाथों की ओर जो है वो लेकर आना है। इससे आप लोगों के एप्स भी अच्छे होंगे, इससे आप लोगों का cardio भी अच्छा होगा, पसीना भी बाहर निकलेगा और आप लोगों का दिन, दिन का जो रूटीन है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। तो ये वार्म अप है, इससे आप लोगों का शरीर जो है वो गर्म हो जाएगा और आप लोग जो है हेल्दी महसूस करेंगे। साथ ही आप लोग जो है अपनी बॉडी को फ्लेक्सिबल भी बना सकते हैं। अब आप लोगों को करना है रेस्ट दस सेकंड का, थोड़ी बॉडी को थोड़ा सा नॉर्मल होने दीजिए। उसके बाद में हम लोग चलेंगे दूसरी exercise की ओर। इस दूसरी exercise का नाम है squat exercise for thirty seconds. Squat exercise को आप लोगों को तीस सेकंड के लिए करना है। डिफरेंट वेरिएशंस स्क्वाट के अंदर होते हैं। सूमो स्क्वाट होता है, सिंपल स्क्वाट होता है, स्क्वाट डिप्स होता है, स्क्वाट। तो हम लोगों को स्क्वाट करना है, तो चाहे वो स्क्वाट डिप हो या थ्री डिप हो या आप लोगों का सिंपल या सूमो स्क्वाट हो, तो आप लोग 30 सेकंड के लिए स्क्वाट exercise कीजिए। कैसी भी exercise हो स्क्वाट कीजिए, लेकिन क्योंकि स्क्वाट से आप लोगों की बॉडी तो मजबूत होती है, फ्लेक्सिबल होती है, साथ ही आप लोगों के नीज़ मजबूत होते हैं, आप लोगों के थाइज जो फैट है वो रिड्यूस होता है, आप लोगों की थाइज टोन बनती है, हैमस्ट्रिंग मसल्स मजबूत बनती हैं। तो स्क्वाट कीजिए और अपनी थाइज को, अपने ग्लूट मसल्स को मजबूत बनाइए। H double I T workout है, आप लोगों को हर एक workout में जो है वो थर्टी सेकंड्स के बाद में आप लोगों को दस सेकंड का रेस्ट दिया जाएगा। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट exercise यानी स्टार जंप exercise की ओर फॉर थर्टी सेकंड्स के लिए। स्टार जंप्स आप लोगों को थर्टी सेकंड्स करना है और ये cardio exercise है, बहुत ही अच्छी exercise है, बेहतरीन exercise है। इससे आप लोग जो हैं अपनी बॉडी को टोन बना सकते हैं, अपनी बॉडी को स्लिम फिट बना सकते हैं। को cardio workout है और आप लोगों का बहुत सारा पसीना भी इसमें बहने जा रहा है और साथ ही आप लोगों के टोटल बॉडी मूवमेंट को आप लोगों को इसमें फोकस करता है। तो इसमें आप लोग देखेंगे कि आप लोगों को जब आप लोग स्टार बनाकर बनाते हैं पैरों से भी और हाथों से भी, तो आप लोगों को आप लोगों का पूरी बॉडी का workout इसमें शामिल हो जाता है। तो ये workout भी आप लोगों को थर्टी सेकंड के लिए करना है। थर्टी सेकंड्स के बाद में आप लोगों को फिर से रेस्ट मिल जाता है दस सेकंड का, उसमें आप लोग आराम कर लीजिए।
और आराम करने के बाद हम लोग चलते हैं next exercise toe tap exercise की ओर। किसी ने मुझे कहा था कि exercise से पहले मुझे एक वीडियो देना चाहिए, तो वो मैंने उसमें पुट किया है। Toe tap exercise for thirty seconds आप लोगों को करना है। जस्ट मूव करना है लेफ्ट एंड राइट। ये भी एक प्रकार का cardio exercise है, लेकिन आप लोगों को एच डबल I T है, यानी कि high intensity interval training exercise आप लोगों को दी जा रही है। थर्टी सेकेंड्स हर एक exercise में आप लोगों को शामिल करना है, वार्म अप करना है, मूव करना है, इधर उधर मूव करना है। इससे आप लोगों की बॉडी जो है एक्स्ट्रा फैट जो है वो बर्न करेगी, बहुत सारी कैलोरीज बर्न करेगी, मेटाबॉलिक रेट को इंक्रीज करेगी, फैट को रिड्यूस करेगी और अपने आप को आपको बनाएगी हेल्दी एंड फिट। तो जैसे ही टॉय टाइप exercise आप लोग कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद में आप लोगों को फिर से मिल जाता है रेस्ट। तो आराम कर लीजिए, सांसें फूल गई होंगी, अब नॉर्मल बना लीजिए उन सांसों को। अब करते हैं नेक्स्ट exercise आप लोगों की लंदन ब्रिज। लंदन ब्रिज भी आप लोगों को कितने सेकंड के लिए करना है, तीस सेकंड के लिए करना है। इसमें भी आप लोगों को इसका डिफरेंट टाइप्स के वेरिएशंस नेम है। बहुत सारे लोग टिप टिप exercise बोल देते हैं, बहुत सारे लोग प्लांक वेरिएशंस बोल देते हैं। लंदन ब्रिज भी आप लोग जो है थर्टी सेकंड्स के लिए कर सकते हैं। इसमें आप लोगों की बॉडी को एक शेप मिलती है, फिश शेप, कर्वी शेप, बहुत सारी शेप जो है बॉडी में आप लोग जो है बना सकते हैं। तो इससे भी आप लोगों को फिश शेप मिलता है, जिसमें कमर की साइज़ पतली हो जाती है, हिप्स के जो सराउंडिंग एरिया है उसमें आप लोगों का वाइड एरिया हो जाता है, तो एक शेप आप लोगों को मिलती है। ये भी आप लोगों को तीस सेकंड के लिए करनी है, तो आप लोगों को फ़ायदा मिलेगा कि आप लोगों की बॉडी जो है वो एक शेप में आ जाती है, उसमें आप लोगों को एप्स जो है वो बाहर निकल कर आप लोगों के दिखने लगते हैं। तो एक अच्छा आप लोगों के लिए है। नेक्स्ट है fast feet exercise for thirty seconds. Fast feet आप लोगों को exercise करनी है, तेज़ी से वार्म अप करना है, दौड़ना है। और वार्म अप तो आप लोगों को पता है कि जब आप लोगों को आराम मिल जाते हैं तो दोबारा से थोड़ा सा वार्म अप कर लेना चाहिए। तो फास्ट फीट एक exercise है जो आप लोगों के लिए थोड़ा सा हार्डली साबित हो सकती है, क्योंकि एक ही जगह बहुत तेज़ गति से आप लोगों को दौड़ना होता है। बहुत सारे लोगों को आदत नहीं होती है फास्ट फीट की, लेकिन अगर आप लोग दौड़ेंगे तो आप लोगों को महसूस होगा कि आप अभी आज तक आप लोगों ने जो exercise की थी, अभी तक आप लोगों ने जो दौड़ दौड़ना स्टार्ट किया था, उसमें ये exercise बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। तो इसे आप लोग थर्टी मिनट्स का भी वीडियो बना सकते हैं और रेस्ट कर लीजिए, उसके बाद में नेक्स्ट मूव पर हम लोग चलते हैं। Power jacks, power jacks exercise for thirty second आप लोगों को करना है। और जंपिंग जैक्स है या आप लोगों का फ्लाई जैक्स है, ओवरहेड जैक्स है, वैसे ही पावर जैक्स आप लोगों का है। इसमें आप लोगों को पैरों को क्रॉस करना है जस्ट फ्रंट की ओर, जस्ट रिवर्स मोड में भी, और हाथों को भी ऊपर नीचे आप लोगों को जो है वो टर्न आउट करना है। तो इसमें भी आप लोगों को क्या मिलता है, थर्टी सेकेंड्स का मूव मिल जाता है और आप लोगों को एक हेल्दी एंड फिट बॉडी जो है वो मिलती है। तो इसमें जो है कोई शक नहीं है कि आप लोगों का बहुत सारा पसीना बहने वाला है, बहुत सारी कैलोरीज बर्न आउट होने वाली है, तो आप लोगों को एक अच्छा रिजल्ट आप लोगों के सामने जो है वो देखने को मिलेगा। दस सेकंड का रेस्ट जो है वो कंप्लीट हो जाता है और दस सेकंड के रेस्ट के बाद हम लोग चलते हैं एक नेक्स्ट मूव की ओर, एक नेक्स्ट वीडियो की ओर।
जिसमें आप लोगों को करना है jumping lunges for exercise for thirty seconds. Jumping lunges भी आप लोगों का एक cardio workout है, लेकिन थाइज का मूवमेंट इसमें शामिल हो जाता है, आप लोगों के एब्स का मूवमेंट इसमें शामिल हो जाता है। तो आप लोग ये exercise भी आप लोग थर्टी सेकेंड्स के लिए कर सकते हैं। तो थर्टी सेकेंड्स के लिए कंप्लीट होने के बाद में लास्ट exercise है जो आप लोगों को करनी है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी आप लोग प्रेस कर सकते हैं। तो मेरी मदद कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने व्हाट्सअप पे, तो इवन करना ही है आप लोगों को, और अपने फेसबुक अकाउंट पर भी आप लोग इसको शेयर कर सकते हैं, इवन इंस्टाग्राम पर भी। धन्यवाद।